Hello friends, I am Neeru and most welcome to my channel beauty and hair styles. Friends, last time मैंने सर्कुलर हेयर कट की ट्यूटोरियल्स दी थी, उसमें सेक्शंस कैसे बनाने हैं ये बताया था और किस तरह से कितने एंगल पर कौन से सेक्शन को कट करना है, पूरी जो डिटेल मैंने आपको प्रोवाइड की थी। तो यही प्रोसेस मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ किसी cutting एक्चुअली में करने किस तरह से है। ओके, तो फ्रेंड्स देखिए, सर्कुलर कट में क्या होता है, जैसे कि आपका हेड है तो आपके हेयर्स कुछ सर्कल फॉर्म में कटते हैं। किस फॉर्म में? सर्कुलर फॉर्म में, जिस वजह से सर्कुलर कट बोला जाता है। इसमें हम अलग-अलग सेक्शंस बनाते हैं। फाइव सेक्शंस हमारे सेंटर के होते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने फाइव सेक्शंस बनाए हुए हैं। आप फ्रंट से देखिए, one two next three four five, five sections हमने यहाँ बनाए हैं। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि सेक्शंस किस तरह से बनाने हैं, किस तरह से क्रिएट करने हैं, किस तरह से एंगल्स लेने हैं। नेक्स्ट फोर सेक्शन यानी कि टू सेक्शंस हमने यहाँ बनाए हैं, जिसमें से टू सेक्शन ये वाले हैं हमारे, टू सेक्शन ये वाले रहेंगे। यानी कि यहाँ पे हमने दो सेक्शन बनाए हैं। इस सेक्शन में हमारे एक ऊपर सेक्शन है, एक नीचे, दो सेक्शंस हैं जिसको हमने कंबाइन करके लिया है, और इसमें भी दो सेक्शंस हैं। सेम हमारे दूसरी साइड है, दो सेक्शंस बनाए हैं, ये भी दो दो सेक्शन है जिसको हमने कंबाइन करके लिया है, लेकिन इसकी cutting हम सेपरेटली करेंगे। तो यही सेक्शन हमने इस dummy पे इन हेयर्स में बनाए हैं। और अब हमने क्या करना है, सबसे पहले नेप एरिया, नेप एरिया कौन सा, जो हमारा बैक का एरिया होता है, ये हमारा फर्स्ट सेक्शन है जिसे हम ओपन करेंगे। किसको? नेप एरिया के सेक्शन को हमने ओपन करना है। ओपन करने के बाद हमने सबसे पहला जो कट करना है वो ज़ीरो डिग्री के एंगल पे करना है। कौन से एंगल पे? ज़ीरो डिग्री के एंगल पे। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले ये हमारे हेयर्स हैं। ज़ीरो डिग्री के एंगल पे मीन्स टू से कि ये जो एंगल है बिल्कुल एक स्ट्रेट कट करना है नीचे से। तो इसको आप देखिए, जब आप इसकी practical class देख रहे हैं, प्रैक्टिकल में इसको हमने ज़ीरो डिग्री के एंगल पे कट करना है, एक स्ट्रेट कट, ठीक है, और प्रॉपरली इसे कट कर देंगे। कट करते वक्त आपने ये चीज़ ध्यान रखना है कि आपके हेयर्स जो है वो वेट होने चाहिए, ड्राई नहीं होने चाहिए। अब आपने इन हेयर्स को होल्ड करना है और इन हेयर्स को, ये जो आपने ज़ीरो डिग्री के एंगल पे कट किए थे, ये क्या हो गया, आपकी गाइडलाइन बन गई। क्या है ये? आपकी गाइडलाइन है। अब इन इन हेयर्स को, इसी को आपने 45 डिग्री के एंगल पर लेना है। जब आप इसे 45 डिग्री के एंगल पे लेके आएंगे, जो सबसे छोटे वाले बाल, यानी कि जो बिल्कुल नीचे वाले बाल हैं, जहां पे ये आपकी गाइडलाइन होगी, जैसे ही आप इसको लेकर आएंगे, इसको दोनों फिंगर्स में होल्ड करेंगे और जैसे ही आपको अपनी गाइडलाइन विजिबल हो, ये देखिए मुझे मेरी गाइडलाइन विजिबल हुई, ये सारे हेयर्स मुझे इस तरह से पॉइंट cutting में कट करने हैं, इस तरह से, ये इस तरह से हमने इसे कट करना है।
ये देखिए, एंड then leave it. ये कौन से एंगल पे कट किया है हमने? 45 डिग्री के एंगल पे। नेक्स्ट हमने नेक्स्ट सेक्शन ओपन करना है। ये हमारा ऑक्यूपेटर सेक्शन है। इस सेक्शन को ओपन करके हम इसको अब स्ट्रेट लेके जाएंगे 90 डिग्री के एंगल पे। अब इसी की गाइडलाइन कौन सी बनेगी, ये वाले हेयर्स जो हैं, इन हेयर्स को, नीचे वाले इन हेयर्स को हमने इन ऑक्यूपेटर यानी ऊपर के सेक्शन में मिलाना है और इसको हम लेके जाएंगे 90 डिग्री के एंगल पे। कौन से एंगल पे? 90 डिग्री पे। और जहाँ पे हमें हमारी गाइडलाइन विजिबल होगी वहीं से हमने इन हेयर्स को कट करना है और ये जो cutting है ये होगी पॉइंट cutting और इस तरह से आपने इन्हें कट करना है 90 डिग्री के एंगल पे और देन लीव इट. अब इसको जब आपने 90 डिग्री के एंगल पे कट किया, देन आपने अपने क्राउन एरिया का सेक्शन ओपन करना है। ये है आपका क्राउन एरिया का सेक्शन। क्राउन एरिया के सेक्शन को जब आप ओपन करेंगे और कॉम करेंगे, देन इसको आपने हल्का सा गाइडलाइन, नीचे वाले हेयर्स जो हैं आपके गाइडलाइन बनेंगे और इसको ऊपर वाले हेयर्स में मिला देंगे जिसकी आपने cutting करनी है और इसको आपने 120 डिग्री के एंगल पर लेके जाना है। मैंने आपको ये एंगल्स बताए थे ना, पहले 0 पे कट करना है, फिर उसी, उसी सेक्शन को 45 डिग्री पे, सेकंड 90, फिर 120, फिर अबव अबव, इस तरह से हम अपनी cutting करेंगे। तो देन इसको 120 और उसके बीच में रखेंगे, मीन्स टू से कि प्रॉपर नहीं कि 120 पे बीच से में रखेंगे। तो एंगल को एक सर्कुलर फॉर्म देना है, गाइडलाइन दिखाई देगी तो यहाँ से पॉइंट cutting करना है। ये देखिए आपको गाइडलाइन से हमने काट दिया एंड ये देखिए हमारी फॉर्मेशन, फॉर्मेशन कितनी अच्छी है, सर्कुलर कट एक बहुत ही अच्छा कट है। एंड ये है हमारा नेक्स्ट सेक्शन, इसको हम वन एटी, वन एटी डिग्री के एंगल पे ले लेंगे, ठीक है। इसको क्या करेंगे हम 180 डिग्री के एंगल पे ले लेंगे। गाइडलाइन हमारे पीछे के हेयर्स बनेंगे और इसको हमने लेना है 180 डिग्री के एंगल पे। और 180 डिग्री के एंगल पे जैसे ही हमें हमारी गाइडलाइन विजिबल होगी, एक्चुअली ये ऑलरेडी 180 पे ही कटे हुए हैं, तो 180 डिग्री के एंगल पे जो भी थोड़े बहुत हैं वो हम कट कर देते हैं, क्योंकि ऑलरेडी इक्वल है, क्योंकि इसमें हमने ऑलरेडी cutting की हुई है। तो 180 डिग्री पे गाइडलाइन के अकॉर्डिंग हमने इसे कट करना है। और नेक्स्ट जो सेक्शन है उस सेक्शन को हल्का सा पीछे वाले हेयर्स को मिलाएंगे अपने फ्रंट के हेयर्स में एंड 180 से हल्का सा अबव थोड़ा सा आगे जाएंगे और जैसे ही हमें हमारी गाइडलाइन विजिबल होगी और इस सारे हेयर्स को हम कट कर देंगे एंड देन ये वाली फॉर्मेशन आएगी। अब देखिए छोटे बड़े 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 इस तरह से यानी शॉर्ट टू बिग की फॉर्मेशन आती है सर्कुलर कट में। तो कट कैसे हुआ है, पहले 0 डिग्री पे 45, 90, 120, 180 एंड इस तरह से कट चलेगा। नेक्स्ट, अब हमारे जैसे कि जब आपके पूरा सेंटर का पार्ट, आ, जो है कंप्लीट हो जाएगा, देन आपको साइड का पार्ट ओपन करना है। साइड का कोई भी पार्ट ओपन कर लीजिए। सपोज कि मैं ये वाला ओपन कर रही हूँ और इसमें मैंने एक सेक्शन को लीव कर दिया और इस सेक्शन को मैंने होल्ड कर लिया। इस सेक्शन को मैंने अपने सेक्शन क्लिप की हेल्प से ऊपर वाले सेक्शन को होल्ड कर लिया। अब ये जो सेक्शन है इसमें मैंने नीचे से गाइडलाइन लेनी है, पीछे वाले हेयर्स जो है मेरे गाइडलाइन बन जाएंगे और इसको मैंने अगेन 45 डिग्री के एंगल पे रखना है। जब मैं इसे 45 डिग्री के एंगल पे रखूंगी, अब ये देखिए ये है मेरा सेक्शन जिसे कि मैं 45 डिग्री के एंगल पे रखूंगी, जहां से ही मुझे मेरी गाइडलाइन विजिबल होगी वहीं से मैंने इसे कट करना है। ये देखिए, एंड then ये हमारी फॉर्मेशन आएगी। अब ये जो सेकंड सेक्शन है इसको इसमें हमने नीचे और ऊपर से दोनों साइड से हेयर्स लेने हैं, क्योंकि ऊपर से भी हमारी गाइडलाइन है, नीचे से भी हमारी गाइडलाइन है। और इसे आप कट करेंगे 90 डिग्री के एंगल पे एंड जैसे ही आपको अपनी गाइडलाइन विजिबल हो और इसे आप 90 डिग्री के एंगल पे कट कर दें, तो यहाँ से आपने क्या करना है, इसे 90 डिग्री के एंगल पे कट करना है आपकी गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली। एंड then इस तरह से आपकी ये कट होगा। सेम यहाँ पे भी आपने यही फॉर्मेशन फॉलो करना है। ये जो हेयर्स हैं इन्हें आप कंप्लीटली हल्का सा लेकर फ्रंट के हेयर्स में लेकर चाहे इसको आप फ्रंट में भी कट कर सकते हैं। बिल्कुल लाइट सी अच्छी सी वेरिएशन आपके पास आएगी। इस तरह से फ्रंट में ले जाकर इसकी अपनी गाइडलाइन देखें, जहाँ पे भी गाइडलाइन विजिबल हो, और यहाँ पे आपकी guideline I and then cut it and then ये है आपकी फॉर्मेशन। और सेम आपको दूसरे साइड से ये प्रोसेस करना है। ये वाला हमने सेक्शन लिया था, इसको हम सेपरेट करेंगे। यहाँ से अपने हेयर्स लेंगे, सेक्शन लेंगे और इसको सेपरेट करने के लिए हमने सेक्शन क्लिप का यूज़ करना है। ऊपर वाले सेक्शन को हमने सेपरेट कर दिया और नीचे से ले लिया। और ये जो हमने सेक्शन लिया है, इस सेक्शन को हम क्या करेंगे, कॉम करके अपना एंगल क्रिएट करेंगे। ये वाला सेक्शन लिया है हमने और इसको 45 डिग्री के एंगल पर लेना है और 45 डिग्री के एंगल पर ये हमारी गाइडलाइन विजिबल हुई हमें और इसको हम कट करेंगे and then next section open करेंगे, पीछे से हेयर्स ले लेंगे एंड हेयर्स लेने के बाद सबसे पहले हमने क्या करना है, इसमें अपना सेक्शन बना लेना है और सेक्शन को 90 डिग्री के एंगल पर लेना है। तो इसमें हमने सेक्शन को 90 डिग्री के एंगल पर लेना है। 90 डिग्री के एंगल पर लेंगे। जैसे ही हमें हमारी गाइडलाइन विजिबल हुई एंड इन हेयर्स को हम कट करेंगे एंड ये वाली फॉर्मेशन आएगी। और जैसे हमने पीछे हेयर्स को काटा था, यानी कि उस साइड के हेयर्स को आप चाहें तो एंगल्स में काट सकते हैं, आप चाहें तो इसे फ्रंट में ले जाकर काट सकते हैं। अगर आप एंगल्स में, पीछे हमने फ्रंट में ले जाकर काटा था ना, तो ये वाली फॉर्मेशन में भी हम इसे फ्रंट में ले आएंगे। और फ्रंट में लाकर किस तरह से हमने इसकी cutting करनी है आप देखिए। फ्रंट में लाए एंड हल्का सा बहुत ही अच्छी सी वेरिएशन आ जाएगी। फ्रंट में लाए, जैसे ही आपको अपनी गाइडलाइन विजिबल हुई तो उसी के अकॉर्डिंग आपने इसमें कट करना है। देखिए, तो इस तरह से आपकी जो है, राउंड कट होता है, इसको हम सर्कुलर कट बोलते हैं। और इस तरह से आपका सर्कुलर कट होता है। ये जो होता है बहुत ही अच्छी फॉर्मेशन होती है और बहुत ही अच्छी इसमें लुक आती है सर्कुलर कट में। तो ये हमारा सर्कुलर कट होता है, एंगल चेंज होते हैं। अब हमने फ्रंट का एंगल जो है वो फ्रंट में ले जाके आगे ले जाकर कट किया था। आप चाहें तो इसके भी दो सेक्शन करके 45 और 90 डिग्री के एंगल पर कट कर सकते हैं। जो अब हमने फ्रंट का सेक्शन लिया था, यानी कि यहाँ से जो सेक्शन लिया था, ठीक है ना। हमने यहाँ पे ये जो सेक्शंस है कुछ इस तरह से हैं। यहाँ पे फोर फोर सेक्शंस हैं जो मैंने टू टू बनाए थे। तो इन हेयर्स को मैंने फ्रंट में ले जाकर कट किया था, है ना, इन दोनों सेक्शंस को। आप इसको 90, 45 और 90 डिग्री के एंगल पर भी कट कर सकते हैं। तो इस तरह से आपका राउंड कट होगा। So friends, I hope so कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you video देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty And Hairstyles में सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.